Amazon go to place बन चुका है। जब बात आती है कन्वीनियंट online shopping की पूरी दुनिया में यूजुअली कुछ ही क्लिक्स की ज़रूरत होती है कि आप एक ऑर्डर प्लेस कर लेते हो और आप वो आइटम आपके दरवाजे पे 48 से 24 घंटे के अंदर आ जाता है। Amazon ने काफ़ी ज़्यादा मेहनत करी है परफेक्ट करने में अपने लॉजिस्टिक्स को और साथ साथ डिलीवरी टाइम्स को काफ़ी कम करने में, इसी की वजह से सारे कॉम्पिटिशन से सबसे आगे निकल के आए हैं वो लोग। और उनकी कस्टमर सर्विस भी टॉप ऑफ द लाइन है। और कंसिडर करते हुए Amazon की कन्वीनियंस, स्पीड और वैरायटी को लेके इसमें कोई सरप्राइजिंग की बात नहीं है कि Amazon 500 बिलियन डॉलर का रेवेन्यू हर साल लेके आता है और इसकी वजह से तीसरी लार्जेस्ट कंपनी बन जाती है वो पूरी दुनिया में रेवेन्यू के मामले में, जो कि वॉलमार्ट और सऊदी अरामको के पीछे है। और सच्चाई तो यह है कि कुछ ही समय में वो नंबर वन भी बन जाएंगे, मगर इन सारी चीज़ों के साथ ही Amazon की सीरियस क्वालिटी कंट्रोल इशू है। अब मेरा ये मतलब नहीं कि मैं Amazon को हेट करता हूँ, मैं एक्चुअली बहुत बड़ा फ़ैन हूँ Amazon के स्टॉक का, मगर जब आप स्ट्रिक्टली खरीदते हो ब्रांडेड प्रोडक्ट्स जैसे कि लॉजिटेक या कॉर्सेर से, तो Amazon में आपका एक्सपीरियंस परफेक्ट हो जाता है। और अगर आप अनब्रांडेड या private label प्रोडक्ट्स को खरीद रहे हो तो एक्चुअली कंप्लीटली अलग हो जाती है स्टोरी। ज़्यादातर टाइम तो ये होता है कि प्रोडक्ट जो है लो क्वालिटी चाइना के प्रोडक्ट होते हैं जो कि Alibaba से सोर्स किए जाते हैं इंसेन मार्कअप्स के साथ, जिसकी वजह से Amazon की फीस, शिपिंग, मार्केटिंग और प्रॉफिट को बनाया जा सके। और सबसे ख़राब चीज़ है Amazon में उसके चीप electronics और नोटेबली dongles. पर्सनली मैंने भी USB C dongles खरीद के एक्सपीरियंस कर रखा है। मैंने चार ही dongles खरीदे थे पिछले 21 महीनों के अंदर और वो कुछ ही महीनों में काम करना बंद कर देते हैं। और रिव्यूज़ को देखा जाए तो ये अनकॉमन प्रॉब्लम नहीं है। और सच कहूँ तो ये सुपर फ्रस्ट्रेटिंग हो जाता है जब आप 20 से 30 डॉलर हर छः महीने में लगा रहे हो, जिसकी वजह से आप अपने कीबोर्ड और माउस को अपने कंप्यूटर में प्लग कर सको। मगर जब आप देखोगे कि कितना कॉस्ट करता है इन प्रोडक्ट्स को जो कि बेकार है उनको प्रोड्यूस करना, ये इतना सरप्राइजिंग नहीं है कि इतने कचरे की तरह क्यों परफॉर्म करते हैं वो लोग। जो USB C का हब है Amazon पे, इसका एग्जाम्पल ले लेते हैं, पच्चीस डॉलर कॉस्ट करता है और जो सेम प्रोडक्ट है अली एक्सप्रेस पे वो सिर्फ दस डॉलर कॉस्ट करता है। और इससे भी और अच्छा हब Alibaba पे दस से बीस सेंट्स का आ जाता है। और मैं चेरी पिक नहीं कर रहा किसी भी डोंगल को, यहाँ पे डजन्स ऑफ dongles है Alibaba में जो कि दस से बीस सेंट्स के आते हैं। अब क्योंकि आपको मिनिमम ऑर्डर दो सौ यूनिट्स का करना पड़ेगा Alibaba में, मगर अगर दो सेंट भी एक डोंगल का आता है तो चालीस डॉलर हो जाएंगे टोटल। और इंटरनेशनल शिपिंग को भी लगाते हो आप तो आपको दो सौ जो है सारे dongles सौ डॉलर से भी नीचे मिल जाएंगे, जिसकी नेट यूनिट कॉस्ट आएगी पचास सेंट्स पर यूनिट से भी कम की। और अगर आप एक Amazon सेलर जो कि इन्हें हज़ारों में खरीद रहा है तो आप आराम से पच्चीस सेंट्स पर यूनिट में इन्हें खरीद सकते हो। तो जब कस्टमर्स पच्चीस डॉलर दे रहे हैं एक प्रोडक्ट के लिए जो कि सिर्फ पच्चीस सेंट्स में बना हुआ है, इसमें कोई शक नहीं है कि इतना ज़्यादा अपनी एक्सपेक्टेशन की क्वालिटी में खड़ा क्यों नहीं उतरता वो। और एफिशिएंट जो मार्केट हाइपोथेसिस है वो ये बताता है कि एक्सेस प्रॉफिट मार्जिन जब होते हैं वो गायब हो जाते हैं जब ज़्यादा कॉम्पिटिटर मार्केट में आते हैं। मगर हालांकि इन dongles में भी काफ़ी सारा कंपटीशन है, मगर फिर भी ये बीस से तीस डॉलर कॉस्ट करते हैं। तो आखिर ऐसा क्या है कि ये सारा पैसा जा कहाँ पे रहा है और साथ ही साथ क्वालिटी बढ़ क्यों नहीं है प्रोडक्ट्स की। जो सबसे बड़ी दिक्कत है Amazon के private label बिजनेस है कि सिंपली पूरी जो सर्विस है किस तरह से स्ट्रक्चर की गई है। यूजुअली जो ज़्यादातर private label बिजनेसेस हैं वो amazon FBA का इस्तेमाल करते हैं। जब आप इसमें ये होता है कि Alibaba से प्रोडक्ट सोर्स करते हो और डायरेक्टली Amazon की इन्वेंट्री में उसको शिप कर देते हो, Amazon जो है प्रोडक्ट्स को सॉर्ट कर लेता है, डिस्ट्रीब्यूट कर लेता है पूरे अमेरिका में और शिप कर लेता है कस्टमर्स तक उनके इंसेन टाइम फ्रेम्स के अंदर। ऑनेस्टली ये फैक्ट कि Amazon इतने सारे प्रोडक्ट्स को हैंडल कर लेता है और शिप कर लेता है इतने सारे लोगों पे इतना जल्दी, एक ट्रूली लॉजिस्टिक्स का मार्वल ही है, मगर एक्सट्रीमली एक्सपेंसिव भी हो जाता है ये। ना कि सिर्फ Amazon हम कस्टमर से Amazon प्राइम और शिपिंग फीस चार्ज करता है, मगर सेलर से भी Amazon FBA fee charge करता है। वो अभी के लिए तो जो एब्सोल्यूट स्मॉलेस्ट फ़ी है Amazon के, जो सेलर से चार्ज करता है वो है three point zero seven dollar per unit. और ये तो एक्सट्रीमली स्मॉल और लाइट ऑब्जेक्ट्स के लिए है, और इसको कैटेगराइज करने के लिए स्मॉल स्टैंडर्ड साइज में जो छोटी साइड होती है प्रोडक्ट की वो कम से कम 0.75 इंच की होनी चाहिए। और फॉर्चुनेटली जो USB C cable है जो हम देख रहे हैं इस डेफिनेशन में आती है, मगर बहुत सारे छोटे आइटम्स हैं जो कि इसमें नहीं आते। अब एक टाइनी पॉट का एग्जाम्पल ले लेते हैं जो कि सिर्फ दो इंच का आता है हर साइड से। हम में से सारे लोग तो इसे छोटा आइटम क्लासीफाई करेंगे, मगर Amazon जो है इसे एक बड़े स्टैंडर्ड आइटम की तरह क्लासीफाई करेगा। और अगर प्रोडक्ट दो से तीन पाउंड का होगा तो सेलर्स को आराम से six point zero eight dollar per unit देने पड़ेंगे। और ये सिंपली एक छोटे आइटम के लिए था। अगर आपको मीडियम साइज आइटम देना है वो क्लासीफाई करेगा Amazon ओवर साइज आइटम की तरह, इसके वजह से वो लोग दस डॉलर पर यूनिट का मिनिमम चार्ज करेंगे। सेलर्स ये फ़ीस हर यूनिट के लिए देते हैं जो कि वो बैकएंड से भेजते हैं, और ये सारी जो है फ़ीस वो अपने कस्टमर्स पे डाल देते हैं। तो रियली हम लोग लॉजिस्टिक्स के लिए डबल पैसे दे रहे हैं, और आप, आपके एवरेज बीस डॉलर के प्रोडक्ट के लिए तीन डॉलर से छः डॉलर जो है Amazon FBA की फ़ी की तरह जाता है। और जो ज़्यादातर प्रोडक्ट है क्योंकि स्मॉल स्टैंडर्ड साइज़ में फिट नहीं आते, जो एवरेज फ़ी है वो छः डॉलर की होती है। मगर सिंप्लिसिटी के लिए हमें पाँच डॉलर्स का एवरेज बना लेते हैं। और स्पॉइलर अलर्ट दे देता हूँ, ये तो सिर्फ पहली फ़ी है। और Amazon तो सेलर से रेफरल फ़ी भी चार्ज करता है, और इसका रीज़न ये है कि Amazon FBA business जो है वो ऑफ द ग्राउंड इतनी जल्दी हो जाता है क्योंकि Amazon के पास पहले मैसिव कस्टमर बेस है, और इसको कस्टमर बेस को एक्सेस पाने के लिए आपको Amazon को आठ से पंद्रह परसेंट अपने टोटल सेल प्राइस देनी पड़ती है। तो बीस डॉलर के प्रोडक्ट के लिए वो एक पॉइंट साठ से तीन डॉलर तक हो जाता है, और हम एस्टिमेट ले लेते हैं इसको बीच का, और टू पॉइंट थर्टी डॉलर्स कहते हैं इसे। इसे एफ बी ए फ़ी के साथ जोड़ दो, हमें total of seven point thirty dollars per unit देखने को मिलेगी। आगे बढ़ते हैं, हमारे पास इन्वेंट्री स्टोरेज फीस है, और ये फीस जो है प्रीटी सेल्फ एक्सप्लेनेटरी है। Amazon जो है सेलर्स को चार्ज करता है अपने प्रोडक्ट्स को Amazon के वेयर हाउस में स्टोर करने के लिए। जनवरी और सितंबर के बीच ये फीस ज़्यादा नहीं होती, जो कि eighty three cents per cubic foot होती है, मगर हॉलीडे के महीनों में ये फीस जो है ट्रिपल होकर two point forty dollars per cubic foot हो जाती है। और इन सारी चीज़ों के साथ ही Amazon चालीस dollar per month fee charge करता है सिंपली एक प्रोफेशनल सेलर होने का Amazon पे। और ये सारी चीज़ें रिक्वायर्ड फीस होती है Amazon के FBA सेलर को देनी पड़ती है, मगर कुछ सेलर जो है उन्हें एडिशनल फीस भी देनी पड़ती है, क्योंकि एग्जांपल ले लेते हैं, जब आप Amazon के थ्रू प्रोडक्ट्स को शिप करते हो, वो आप चाहते हैं कि हर प्रोडक्ट जो है उनके बारकोड और लेबल एक अपने स्पेसिफिक तरीके से किए जाएँ। या तो आप अपने सप्लायर को पे करके इस चीज़ को करवा सकते हो जो कि चीपर ऑप्शन हो जाता है, या फिर Amazon को पे करके इसे करवा सकते हो। अगर आप Amazon को ये करवाना चाहते हो या फिर आपके सप्लायर ने इसे गलत तरीके से कर दिया, Amazon जो है आपको minimum one point twenty five dollars per unit charge करेगा।
और इन्हीं चीज़ों के साथ ही सेलर्स को return fee inventory removal fee और बाकी पेनल्टीज भी लगती है। और जब आप इन सारी चीज़ों को ऐड करोगे तो आपको रियलाइज़ होगा कि एवरेज बीस डॉलर के प्रोडक्ट के लिए सेलर जो है Amazon को दस डॉलर पे कर रहा है top of the line logistics और सेलर फ़ीस की तरह। दूसरे शब्दों में पचास परसेंट जो है प्रोडक्ट की परचेज प्राइस वो प्रोडक्ट पे नहीं जा रही है, वो जा रही है उस प्रोडक्ट को Amazon पे अवेलेबल करवाने के लिए और आप तक पहुँचाने के लिए। अब वापस से मैं Amazon को गलत नहीं दिखा रहा लॉजिस्टिकली लॉजिस्टिक्स स्पेशली जो Amazon जिस तरह से करता है वो काफ़ी ज़्यादा महँगी पड़ती है। मगर एज ए कस्टमर आपको ये पता होना चाहिए आप लोग एक्चुअल में किस चीज़ के पैसे दे रहे हो। एक दस डॉलर की फ़ी बीस डॉलर के प्रोडक्ट के लिए नो डाउट काफ़ी ज़्यादा एक्सपेंसिव हो जाती है, मगर ये फिर भी दस डॉलर बचा देता है। ये सेलर जो है वो पाँच डॉलर को प्रोडक्ट पे खर्च भी कर देता है और पाँच डॉलर खुद के लिए भी बचा लेता है तो काफ़ी सही चीज़ हो जाएगी, राइट? हाँ ये तो विन विन सिनेरियो हो जाता है। Amazon को अपनी फ़ीस मिल जाती, सेलर अपने प्रॉफिट बना लेता और कस्टमर को एटलीस्ट डिसेंट प्रोडक्ट मिल जाता। मगर यहाँ पे एक चीज़ आप बोल रहे हो जो कि है मार्केटिंग। और कुछ बड़े private label brands आगे जाके गूगल एड्स, फेसबुक एड्स और इवन यूट्यूब एड्स भी खरीदते हैं। मगर जो सबसे ज़्यादा इफेक्टिव टाइप है मार्केटिंग की वो है Amazon ads. जब भी आप Amazon पे कोई सर्च करते हो, top of the search result में जब स्पॉन्सर दिखाता है, उसका मतलब ये है कि Amazon के एड्स और वो एक्सट्रीमली एक्सपेंसिव होते हैं क्योंकि एक्सट्रीमली इफेक्टिव भी होते हैं वो। अगर आपने इस वीडियो से पहले एक ऐड देखी है तो हो सकता है आप में से हज़ार में से एक इंसान उस ऐड पे क्लिक करके इस प्रोडक्ट को खरीद ले। मगर जब आप Amazon के टॉप सर्च में आप दिखाओगे जो लोग उसके लिए सर्च कर रहे हैं और प्रोडक्ट को खरीदना चाहते हैं वो, तो कन्वर्जन रेट जो है वो छप्पर फाड़ के निकल जाता है। जो एवरेज कन्वर्जन रेट है Amazon में दस से पंद्रह परसेंट का, और ये कन्वर्जन रेट है वो प्राइम मेंबर्स पे चौहत्तर परसेंट का दिमाग हिला देने वाली फिगर्स तक पहुँच जाती है। मगर इन इंसेन कन्वर्जन्स को कैप्चर करने के लिए आपको टॉप में होना चाहिए Amazon की सर्च में, और जो सिक्सटी परसेंट है Amazon की सेल्स पहली तीन लिस्टिंग्स में जाती है और अस्सी परसेंट जो है वो पहले पेज में जाती है। तो अगर आप एक नया Amazon पे प्रोडक्ट लॉन्च करो तो आपको बेसिकली पे करना होगा Amazon ads के लिए, जिसकी वजह से आपको ट्रैक्शन मिले। जो एवरेज कॉस्ट पर क्लिक है Amazon में वो है जीरो पॉइंट एटी नाइन डॉलर्स। दूसरे शब्दों में जब भी कोई क्लिक करता है स्पॉन्सर्ड लिस्टिंग में तो सेलर को Amazon को 89 सेंट्स देने पड़ते हैं, और ये तो एवरेज है। मैं Amazon में भेजता था खुद ही मॉडरेटली कॉम्पिटेटिव नीशेज में, मगर जो पहला स्पॉट इन नीशेज में स्पॉन्सर को सिक्योर करने के लिए तीन डॉलर्स पर क्लिक लगते थे, वो भी 2019 में। और क्योंकि online shopping बढ़ चुकी है पेंडेमिक की वजह से, मैं सरप्राइज नहीं होगा सुन के कि ये नंबर अगर पाँच डॉलर पर क्लिक तक बढ़ चुका होगा आज, क्योंकि जैसे कि कॉम्पिटेटिव आइटम को ले लेते हैं USB C dongles को, मगर अगर एस्टिमेट कंजर्वेटिवली करें हम और 89 सेंट्स पर क्लिक ले लें तो जो कन्वर्जन रेट है वो दस परसेंट की हो जाएगी, तो आपको एट पॉइंट नाइन्टी डॉलर्स देने पड़ेंगे एक सिंगल यूनिट को मूव करवाने के लिए। और इसे एफ बी ए फीस के साथ जोड़ो तो आप Amazon को eighteen point ninety dollars per unit दे रहे हो, और ये तो इंक्लूड भी नहीं किया हमने कॉस्ट ऑफ द प्रोडक्ट को। और रियलिस्टिकली दो यहाँ पे एक किसी भी तरह से आप 89 सेंट्स पर क्लिक नहीं दोगे जब आप नई शुरुआत करोगे। तो जब आपको अपनी लिस्टिंग अपीयर करानी है टॉप फ्यू स्पॉट्स में तो आप लाइकली तीन डॉलर पर क्लिक पे करोगे। और अगर आपके पास बीस परसेंट की कन्वर्जन रेट भी है तो वो पंद्रह डॉलर पर यूनिट आ जाएगा, और इसे एफ बी ए फीस के साथ जोड़ो तो आपके पास पच्चीस डॉलर पर यूनिट आ जाती है, तो आपको पाँच डॉलर का नुकसान ही होगा। और अभी तो आपने प्रोडक्ट के लिए पैसे नहीं दिए। इसी की वजह से private label प्रोडक्ट्स जो है Amazon में इतने कचरा होते हैं, और क्योंकि सेलर्स को इतना ज़्यादा पे करना पड़ता है एफ बी ए और बहुत सारी चीज़ों के लिए मार्केटिंग में, उनके पास कोई भी पैसा नहीं बच जाता प्रोडक्ट के लिए देने को। और इतना बुरा भी फील नहीं करना चाहिए इन सेलर्स के लिए, क्योंकि अगर वो दूसरी साइड पहुँच जाते हैं और अपने प्रोडक्ट को हाईली रैंक करा लेते हैं और बहुत सारा पैसा भी कमा लेते हैं और इस पॉइंट पे वो सब्सटेंशियली स्केल बैक कर सकते हैं Amazon के एड्स को average of eighty nine cents per click में, और अगर वो बीस परसेंट कन्वर्जन रेट भी मेंटेन करते हैं तो वो सिर्फ four point forty five dollar per click पे आता है। और इसे एफ बी ए फीस से कंबाइन करो तो चौदह पॉइंट पैंतालीस डॉलर पर यूनिट आ जाती है। और जब प्रोडक्ट की cost two point fifty cents per unit होती है और ये सारे जो है सत्रह डॉलर पर यूनिट के आसपास कॉस्ट करेंगे और बीस डॉलर की सेल प्राइस पे वो तीन डॉलर क्लियर कर लेंगे हर यूनिट पे। और जो टॉप सेलर्स है पॉपुलर निशेज में जनरली दस हज़ार से ज़्यादा यूनिट्स बेच लेते हैं हर महीने, जिसका आता है तीस हज़ार डॉलर पर मंथ प्रॉफिट में सिर्फ एक ही प्रोडक्ट से। और अगर आप इस सक्सेस को 10 प्रोडक्ट्स पर रेप्लिकेट कर ले तो आप आराम से 3.6 मिलियन डॉलर हर साल बनाओगे। और इसकी वजह से आप देख सकते हो Amazon FBA इतना ज़्यादा पॉपुलर बिजनेस क्यों है, मगर in terms of quality of the product जब तक आप Amazon को और खुद को पैसे दे पाओगे तब तक कुछ भी पैसा नहीं बचेगा आपके पास प्रोडक्ट को देने के लिए। और इसी की वजह से private label प्रोडक्ट्स जो है Amazon पे कचरा होते हैं। और इन सारी चीज़ों से जो नंबर वन चीज़ है हम टेक अवे कर सकते हैं कि ज़्यादातर जो परचेज प्राइस है वो डायरेक्टली Amazon के पास जाती है और बीस डॉलर के प्रोडक्ट के लिए एक्सट्रीमली कॉमन है कि पचहत्तर परसेंट जो है वो Amazon के पास चली जाए selling fees, F B A fees और मार्केटिंग फ़ीस के तौर पे। मगर जो फनी पार्ट यहाँ पे ये है कि Amazon भी है इन चीज़ों से प्रॉफिट नहीं कर रहा, इनफैक्ट वो लिटरली लॉस कर रहे हैं पैसे को। और 2022 के पहले छः महीनों में Amazon ने पाँच बिलियन डॉलर्स लॉस्ट करे अपने रिटेल बिजनेस में। और जो मेन रीज़न है उसका ये है कि एक्स्ट्राऑर्डिनरी एक्सपेंसिव है hundreds of thousands of warehouse workers को, delivery drivers, pilots, planes, trucks, ships, factories, warehouse, boxes, packaging materials और बाकी सारी चीज़ों को पे करना जो कि लॉजिस्टिक्स के साथ आती है। और दिन के आखिर में ना कि Amazon ना ही उनके एम्प्लॉयज़ के पास पैसा बचता है और कस्टमर्स के पास भी ट्रैश प्रोडक्ट्स आ जाते हैं। और जो लोग इस प्रॉफिट में टॉप पे आते हैं वो Amazon के शेयर होल्डर्स और कुछ सिलेक्टेड FBA sellers जो कि दूसरी साइड पे पहुंच जाते हैं। जो ऑब्वियस सोल्यूशन है इस चीज़ का कि सिंपली कम पैसा खर्च करे लॉजिस्टिक्स में और ज़्यादा पैसा खर्च करे प्रोडक्ट्स में। मगर हमारे इंक्रीजिंगली शॉर्ट अटेंशन स्पैन्स के साथ ये सिंपली अनफीजिबल हो जाता है। तो मे बी प्रॉब्लम शायद Amazon या FBA sellers या उनके प्रोडक्ट्स में नहीं है, मे बी जो असली प्रॉब्लम है वो एक्चुअली हमारी इंस्टेबल डिज़ायर है इंस्टेंट ग्रेटिफिकेशन के लिए। मगर ये चीज़ सिर्फ मैं सोचता हूँ। क्या आपको कभी ख़राब एक्सपीरियंस हुआ है private label Amazon प्रोडक्ट के साथ? कमेंट करके ज़रूर बताना। साथ साथ इस वीडियो को लाइक कीजिएगा अगर आप उम्मीद करते हो कि Amazon अपनी क्वालिटी इशू के साथ कुछ करेगा और उसे ठीक करेगा। साथ साथ हमारे Discord Community को ज्वाइन कीजिएगा फ्यूचर वीडियो आइडियाज़ देने के लिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा बाकी क्वेश्चंस लॉजिकली आंसर देखने के लिए। मैं था चिरंजीव, मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में।